सत्ताईस जुलाई से भारत और श्रीलंका के बीच खेले जाने वाली वनडे सीरीज और टी ट्वेंटी सीरीज के लिए गुरुवार को टीम इंडिया के स्क्वाड का ऐलान हुआ। इस सीरीज के लिए भारतीय क्रिकेट टीम में कई बड़े बदलाव किए गए हैं। Hardik Pandya को हटाकर सूर्य कुमार यादव को टीम इंडिया का नया टी ट्वेंटी कप्तान बनाया गया है और शुभमन गिल को उप कप्तान चुना है। इसके अलावा दिग्गज ऑलराउंडर Ravindra Jadeja को वनडे टीम से ड्रॉप कर दिया गया है और उनकी जगह पर वॉशिंगटन सुंदर और अक्षर पटेल को टीम में शामिल किया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अब जड्डू का वनडे क्रिकेट करियर खत्म हो गया है। इसके संकेत BCCI ने भी दे दिए हैं। BCCI official ने हिंदुस्तान टाइम्स से कहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी से पहले भारत को सिर्फ छह एक दिवसीय मुकाबले खेलने हैं। ऐसे में चयनकर्ता अक्षर पटेल और वॉशिंगटन सुंदर को अधिक से अधिक मौके देकर एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं। यानी कहीं न कहीं ये तय माना जा रहा है कि जडेजा को आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भारतीय टीम में कंसीडर नहीं किया जाएगा। अभी हाल ही में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खत्म होने के बाद इस पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया था, लेकिन अब ओडीआई फॉर्मेट में भी उनके करियर पर रोक लग गई है। बता दें कि जड्डू ने अपने वनडे करियर में एक सौ सत्तानवे मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 220 विकेट चटकाए हैं। वहीं बल्लेबाजी करते हुए बाएं हाथ के इस हरफन मौला खिलाड़ी ने लगभग 33 की औसत से दो हजार सात सौ छप्पन रन जड़े हैं, जिसमें तेरह अर्धशतक भी शामिल हैं। BCCI official ने आगे कहा कि जडेजा के प्रदर्शन में कुछ भी गलत नहीं है, लेकिन प्रबंधन अन्य विकल्पों पर विचार करना चाहता है क्योंकि हमें भविष्य में एक टीम बनानी है। हालांकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप को मद्देनजर रखते हुए Ravindra Jadeja टेस्ट टीम में बने रहेंगे। होम कंडीशन में उनकी गेंदबाजी अनमैचेबल है। दोस्तों, इस मामले पर आप लोगों की क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। खबर पसंद आई तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।